Okay, so hello my dear students, this is Anushka Choudhary, your chemistry educator. तो बेटा जब से रिजल्ट अनाउंस हुआ है तब से बहुत सारे स्टूडेंट्स के कांस्टेंट यही क्वेश्चंस आ रहे हैं कि मैम इतना स्कोर हम कर रहे हैं, हमें क्या कौन सा कॉलेज लेना चाहिए, मैम क्या हमें Partial Drop लेना चाहिए। और बेटा बहुत सारे तो ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं आप में से जिनको शायद एग्जैक्टली आइडिया ही नहीं है Partial Drop क्या होता है, या फिर कौन से कोर्सेज हमें Partial Drop के अंदर लेने चाहिए, अगर Partial Drop लेते हैं तो उसमें टाइम कैसे मैनेज करें। तो बेटा ये सारी कंफ्यूजन जो है ना वो बहुत ज्यादा आपको परेशान कर रही है। So let's let's discuss everything जल्दी से in just five to six minutes of this video and बेटा आपकी सारी चीजें जो है वो क्लियर हो जाएंगी। My main aim is कि आप जो भी आगे डिसीजन ले वो पूरी की पूरी क्लियरिटी के साथ ले, ताकि आप आगे कभी भी कोई अपने डिसीजन को रिग्रेट ना करें। तो मैं वन बाय वन बेटा आपको आज सारी चीजें बताने वाली हूँ Partial Drop के बारे में। So now let's try to understand जो पहला क्वेश्चन आप लोगों के दिमाग में आएगा, that ma'am when to take Partial Drop. Yes, तो पहला क्वेश्चन यही है कि यार हमें ना Partial Drop लेना कब चाहिए। तो बेटा सबसे पहले आपको अपना स्कोर देखना पड़ेगा और ऑब्वियसली आपको अपना रैंक देखना पड़ेगा। स्कोर से भी ज्यादा जो एक्यूरेट होगा वो आपका रैंक होगा, बट मैं आपको स्कोर के बेसिस पे ही आइडिया दे, दे, दे सकती हूँ, ठीक है। आप उससे अपने रैंक को रिलेट करके आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं। So my dear students, let's say आप स्कोर कर रहे हैं 200 से 550 के आसपास। अब बेटा आप सभी को पता है कि 550 से ज्यादा जिसका स्कोर है उसी को उसी की को सीट मिलने की पॉसिबिलिटीज है, राइट? यस मैम, अगर हमें गवर्नमेंट सीट चाहिए तो इस बार कट ऑफ हाई गया है, सो आपका 550 प्लस स्कोर तो डेफिनेटली होना चाहिए, ठीक है। अब अगर इससे कम स्कोर है तो बेटा आप और आपका ड्रीम है कि यार मुझे ना गवर्नमेंट कॉलेज ही चाहिए, तो बेटा आप डेफिनेटली ड्रॉप के बारे में सोच सकते हैं, that is Partial Drop के बारे में सोच सकते हैं, ठीक है। अब मैम Partial Drop लेते कब हैं और मैम you know क्या हमें कोई नंबर ऑफ ड्रॉप्स का भी कुछ होता है क्या कि मैम मैं फर्स्ट ड्रॉप ले रहा हूं तो क्या मैं Partial Drop लूं या जो भी है। तो my dear students, मैं तुम्हें एक बहुत क्लियर बात बोलूंगी, अगर ये तुम्हारा पहला ड्रॉप है, ठीक है, तो I would say कि तुम्हें ना कंप्लीट ड्रॉप लेना चाहिए कि ताकि तुम अपना 110% जो है वो पूरा का पूरा NEET को क्लियर करने में दो, क्योंकि तुम पे अभी कोई बर्डन नहीं है बेटा, ठीक है। यस, लेकिन अगर बेटा आपका सेकंड थर्ड ड्रॉप है तो आपको सोचना चाहिए, ठीक है, तो फिर आपको थोड़ा Partial Drop की तरफ इंक्लाइंड रहना चाहिए। अब अगर बेटा आप में से कई ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका मे बी ये फोर्थ ड्रॉप, ठीक है, यस, तो बेटा फिर मैं आप लोगों को थोड़ा सा ब्लंट लगेगा बट I would say कि अपने ना स्कोर को पहले देखो। अगर तुम्हारा स्कोर 550 के आसपास है तो बेटा डेफिनेटली, और तुम्हारे अंदर एक आग है कि यार मुझे डॉक्टर बनना ही है, तो डेफिनेटली तुम Partial Drop के बारे में सोच सकते हो। पर बेटा अगर तुम बहुत ही कम स्कोर कर रहे हो, let's say two, two hundred, two fifty, three hundred, तो बेटा आपको अपने आप से फिर से एक आंसर लेना पड़ेगा कि क्या मैं अपना 100% दे रहा हूं या दे रही हूं, क्या मैं डॉक्टर बनना ही चाहता हूं, ठीक है बेटा। ये सारे क्वेश्चंस के जब तुम्हें आंसर्स मिलेंगे ना, तब तुम जाकर सोच सकते हो कि तुम्हें यही फील्ड परस्यू करनी चाहिए या कोई और, क्योंकि और भी बहुत सारी फील्ड्स है जो आपके लिए बहुत अच्छा you know option हो सकती है। बट दैट टोटली डिपेंड्स कि आपका पैशन क्या है बेटा, राइट? यस, तो ये मैं आपको डेफिनेटली बहुत ब्लंटली बोलूंगी ताकि आप आगे सोच समझ के डिसीजन ले, क्योंकि फोर्थ ड्रॉप लेना ना बेटा कोई मजाक की बात नहीं होती है, बहुत हिम्मत चाहिए होती है, बहुत मोटिवेशन चाहिए होता है, ठीक है। तो चलो अब हम बात करते हैं कि अगर आप Partial Drop लेने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको कौन से कौन से कोर्सेज लेने चाहिए, क्या करना चाहिए, ठीक है। So the next question that would be when to take a Partial Drop हो गया, okay, now which all courses you can go for, आप कौन से कौन से कोर्सेज ले सकते हैं, ठीक है। तो चलो एक बार इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है बेटा। तो बेटा आप अगर Partial Drop ले रहे हैं, यानी कि इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब है कि तुम एक कॉलेज में एक बैकअप ऑप्शन बेसिकली अपना रेडी कर रहे हो, ठीक है। तुम पढ़ाई कर रहे हो, वो तुम्हारा एक बैकअप ऑप्शन है, लेकिन तुम्हारा मेन एम जो है वो अभी भी neet ही है। तो तुम्हें neet 2025 की प्रिपरेशन करते हुए आपको अपना backup option that is college में फर्स्ट ईयर भी स्टार्ट करना, ठीक है। यस, तो बेटा आप कौन से कौन से कोर्सेज ले सकते हैं? You can go for my dear students AYUSH courses जो है वो आप ले सकते हैं, बीएमएस ले सकते हैं, बीएचएमएस ले सकते हैं, बीएससी नर्सिंग ले सकते हैं, ठीक है। और बेटा ये सारे मैं कहूंगी कि आप नॉन बॉन्डेड कॉलेज में ही लेंगे, ठीक है। यस, अब मैम नॉन बॉन्डेड कॉलेज क्या होता है इसके बारे में डिस्कशन करेंगे, बट उससे पहले बेटा मैं आपको ये बताऊंगी कि जब आप Partial Drop लेते हैं तो आपके लिए जो बेस्ट कोर्स होता है, जो मतलब बेस्ट बैकअप प्लान होता है ना, वो बेटा आपका होता है बीएमएस। क्यों मैम? क्योंकि मान लो मान लो हु नोज फ्यूचर में क्या लिखा है, और शायद तुम्हें अपने बैकअप ऑप्शन को ही अपना मेन ऑप्शन बनाना पड़े, तो बैकअप ऑप्शन भी स्ट्रांग होना चाहिए। और बेटा यहाँ पर ना थोड़ा सा सर्जरी वगैरह इन्वॉल्व होती है, तो यहाँ पर आप इसको अपनी अच्छे से as as a future भी इसमें आप अपना देख सकते हो। अगर neet 2025 आप अच्छा नहीं करो, नहीं कर पाओ, तो आपका बैकअप ऑप्शन आपको हेल्प कर सकता है, ठीक है। तो ये बेस्ट होता है। पर अगेन इसमें एक एक छोटा सा ड्रॉबैक बोलो या कुछ भी बोलो कि बेटा उसमें ना आपको थोड़ी सी एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ना बेटा जो कोर्स होते हैं उसके अंदर संस्कृत के श्लोक आते हैं और आपको वो सारी चीजें याद करनी पड़ती हैं, ठीक है। तो एक्स्ट्रा मेहनत लगती है। जब तुम Partial Drop लेते हो, तुम कॉलेज की भी पढ़ाई कर रहे हो और बेटा तुम neet 2025 भी कर रहे हो, यानी कि तुम्हें टाइम को मैनेज करना है, तुम्हें ज्यादा से ज्यादा टाइम अपने neet को देना है। और अगर तुम ज्यादा से ज्यादा टाइम neet को देना चाहते हो तो बेटा संस्कृत के श्लोक याद करना कितना मुश्किल है, राइट? यस, तो वो आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि आप क्या इतना टाइम यहाँ दे पाएंगे। ओके, अब किसी स्टूडेंट के मन में Partial Drop ले लिया और उसको बैकअप ऑप्शन पे ध्यान ही नहीं देना, उसे तो मैम डॉक्टर ही बनना है, उसे तो एमबीबीएस ही करनी है, उसे तो neet फोड़ना है जी। तो my dear students अगर ऐसा कुछ है 110% क्लियर हो कि बैकअप ऑप्शन भी नहीं लेना है, तो बेटा आप बीएचएमएस के लिए भी जा सकते हो, क्योंकि यहाँ पे जो पूरा कोर्स होता है वो इंग्लिश में ही होता है, ठीक है। तो आपको एज सच कोई खास ज्यादा प्रॉब्लम होगी नहीं। यस, आपको अभी भी टाइम मैनेज करना पड़ेगा, but you can go for it, ठीक है। ऑल्सो आप बीएससी नर्सिंग वगैरह के में भी जा सकते हैं, ठीक है। हाँ, अब अगला क्वेश्चन आता है कि मैम ये नॉन बॉन्डेड कॉलेज क्या होते हैं, आपने ऐसा क्यों बोला नॉन बॉन्डेड कॉलेज? तो बेटा मैं आपको नॉन बॉन्डेड कॉलेज का बात बताती हूँ। अब होता क्या है कि ये Partial Drop जो है ये बहुत सारे स्टूडेंट्स लेने लगे। अब आप खुद इमेजिन करो कि मान लो कॉलेज ने, गवर्नमेंट ने एक सीट दी एक स्टूडेंट को, ठीक है, हाँ, अब वो सीट उसके नाम पे हो गई है, आने वाले चार साल पांच साल उसका वहां पे कोर्स चलेगा, यस मैम। अब मान लो पहले साल के बाद में उसने वो सीट छोड़ दी, तो बेटा वो सीट खराब हो गई ना, हो सकता है वो किसी और को मिल सकती थी, यस। तो ऐसा ना हो, इसीलिए मोस्टली कॉलेजेस के अंदर ना बेटा बॉन्ड्स होते हैं। अब बॉन्ड्स भी कई तरह के होते हैं, जैसे कि एक बॉन्ड होता है आपका college leaving bond. College leaving bond क्या होता है कि मान लो तुम्हारी किसी, और ये ना मोस्टली गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट कॉलेजेस में होता है कि मान लो तुम्हारी सीट तुम्हें मिल गई है, ठीक है, हाँ, अब उस सीट के एक साल के बाद में तुम्हारा neet क्लियर हो गया है और अब तुम neet के लिए जाना चाहते हो, तुम उसे छोड़ना चाहते हो, तो गवर्नमेंट क्या कहेगी, गवर्नमेंट कहेगी कि आगे के जितने भी साल हैं उनका गवर्नमेंट का खर्चा तो नहीं होना, मतलब गवर्नमेंट का खर्चा नहीं होना चाहिए, राइट, यस। और वो ऑब्वियसली आप छोड़ के जा रहे हो तो आपकी मिस्टेक है, तो गवर्नमेंट कहेगी कि आपको उतने पैसे देने पड़ेंगे, वो फीस पूरी आपको देनी पड़ेगी, ठीक है, यस। तो ये होता है बेटा आपका जब आप आ, कोई कॉलेज लीविंग बॉन्ड साइन करते हैं, तो मोस्टली कॉलेजेस में कॉलेज लीविंग बॉन्ड होते हैं जो भी आपके गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट कॉलेजेस होते हैं। इसके अलावा बेटा एक फीस बॉन्ड भी होता है जो मोस्टली जो आपकी प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं या डीम्ड कॉलेजेस होते हैं ना, उनके अंदर बेटा आपका फीस बॉन्ड होता है। वो क्या करते हैं, वो आपको स्टार्टिंग में ही आपसे आने वाले चार साल पांच साल का चेक साइन करा लेते हैं पूरी फीस का, सिर्फ फीस का करवाते हैं, बट यस वो चेक साइन करवा लेते हैं ताकि आप छोड़ो ना कॉलेज को, ठीक है। तो ये सब चीजें जो है वो ध्यान में रखी जाती है कॉलेजेस के अंदर। तो अगर आप Partial Drop ले रहे हो तो आपको ध्यान रखना है कि आपको बॉन्ड वाले कॉलेजेस में नहीं जाना है, क्योंकि अगर तुम बॉन्ड वाले कॉलेज में जाओगे एंड let's say तुम्हारा neet क्लियर हो गया तो तुम्हें फाइनेंशियली बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। इसलिए बेटा हम ऐसे कॉलेजेस की तरफ जाते हैं जहां पर बॉन्ड ना हो, ठीक है। तो जब भी आप Partial Drop लेंगे तो आप ऐसे कॉलेजेस देखेंगे जहां पे ये बॉन्ड्स ना हो, ठीक है, यस। नाउ अगला क्वेश्चन आता है कि मैम हमें कितना टाइम मैनेज करना पड़ता है, हमें कैसे पढ़ाई करनी पड़ती है। तो my dear students, इसके लिए मेरे सामने, मेरे पास आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दैट is first year का जो सिलेबस होता है ना, मोस्टली आपके सारे बीएचएमएस हो गया, बीएमएस हो गया, एमबीबीएस हो गया, बेटा फर्स्ट ईयर का कोर्स ऑलमोस्ट सब जगह पर सेम होता है, सेम बुक्स होती है, सेम सिलेबस होता है, सब कुछ सेम होता है, ठीक है, यस। तो आप अगर वो पढ़ रहे हैं तो वो शायद आपको neet ट्वेंटी, मान लो neet 2025 क्लियर हो जाता है तो वहां पे भी आपके काम आएगा, ठीक है, यस। तो you can go for that, ठीक है। दूसरा बेटा आपको साथ साथ अपने neet 2025 को प्रिपेयर करना है, उसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी है, मॉक टेस्ट देने हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी लेनी है। तो बेटा इसलिए आप कैसे टाइम को मैनेज कर सकते हो, मान लो दिन में तुम्हारा कॉलेज है तो बेटा आप कोई ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। आपने ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन किया जिसकी क्लासेस आप शाम को लेते हो, ठीक है, यस। अब बेटा आपको अपनी मेहनत एक्स्ट्रा करनी पड़ेगी, आपको अपना टाइम इस तरीके से मैनेज करना पड़ेगा कि कॉलेज की पढ़ाई के साथ साथ आप अपने neet की तैयारी को 110% करें। बहुत सारे स्टूडेंट्स ना तैयारी करते करते भूल जाते हैं, मतलब मैं सही बता रही हूँ, Partial Drop तो लेते हैं लेकिन neet को ही भूल जाते हैं। तो आपको उस चीज का ध्यान रखना है। आपके ना अराउंड लोग ऐसे होने चाहिए, आपके दोस्त भी ऐसे होने चाहिए जो एक्चुअली Partial Drop ले रहे हैं, जो neet ट्वेंटी neet के लिए बहुत ज्यादा डिटर्मिन्ड हो कि नहीं यार पढ़ाई करनी है, ताकि सारा दिन वहां पर ऐसी ही बातें हो। सराउंड योरसेल्फ विद पीपल जिस तरह की तुम तैयारी कर रहे हो, ठीक है। और अपना एक टाइम टेबल बनाओ और उस टाइम टेबल को बहुत ज्यादा स्ट्रिक्टली फॉलो करो बेटा। एंड एक ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करो ताकि तुम्हें जबरदस्ती क्लास लेनी ही पड़े, ठीक है। ऐसा ना हो, क्योंकि क्या होता है ना, जब हम सेल्फ स्टडी कर रहे होते हैं ना तो हम बहुत थोड़े सा लेड बैक एटीट्यूड हो जाता है कि यार चल कल कर लेंगे। तो बेटा जी आपको ये चीज का ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। यस, तो ये सब चीजें जो है वो आप डेफिनेटली कर सकते हैं। और अगर आप कोई ऑनलाइन कोर्स लेना चाहते हैं बेटा, तो आप अनअकैडमी का अभी अभी मतलब एक अमेजिंग ऑफर चल रहा है, आप अनअकैडमी का कंप्लीट ईयर का सब्सक्रिप्शन सिर्फ फोर ट्रिपल नाइन में ले सकते हैं। और ये बहुत ही लिमिटेड टाइम के लिए ऑफर है बेटा, फिर ये बढ़ जाएगा तो फिर बहुत ज्यादा प्राइस हो जाएगा, फिर आप कॉलेज की फीस दे रहे होगे, आप ये भी कर रहे होगे, तो आपके लिए वो फाइनेंशियली शायद थोड़ा बर्डन हो जाए, ठीक है। यस, तो जल्दी से जल्दी जितना जल्दी हो सके आप प्लान कीजिए कि क्या आपको एक ऑर्गेनाइज कोर्स चाहिए या नहीं, and you can go for it, क्योंकि यहाँ पर आपको अनलिमिटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं। वो मेरा फेवरेट है कि यार कोई भी डाउट आता है आपको सिर्फ फोटो क्लिक करनी है and you will get the answer, मतलब कितना अमेजिंग फीचर है। और आप अपने फेवरेट एजुकेटर से पढ़ सकते हैं, ठीक है। And everything in just four triple nine. और भी बहुत सारे फीचर्स हैं जो मैं तुम्हें अभी बताती हूँ। आप बेटा कोड यूज कर सकते हैं ए सी फाइव, ठीक है। नीचे लिंक दिया हुआ है, उस लिंक से डायरेक्टली जाओगे तो आप उसको परचेज कर सकते हो, ठीक है। आप मुझसे पढ़ सकते हो, आप अपने फेवरेट फेवरेट एजुकेटर से पढ़ सकते हो जिनसे तुम्हारी फ्रीक्वेंसी मैच होती है, ठीक है। Also my dear students, Phoenix Pro batch जो है वो स्टार्ट हो रहा है आपका थर्टी फर्स्ट जुलाई से, ठीक है। यस, तो बेटा ये लास्ट लाइव बैच है, इसके बाद में जो बैचेस आएंगे वो लाइव आएंगे नहीं। एंड बेटा लास्ट के नौ महीने रहे हैं and now you have to give hundred and ten percent. तो जल्दी से इसके बारे में प्लान करो and you should take it, ठीक है। एट जस्ट रुपीज फोर ट्रिपल नाइन, बहुत लिमिटेड टाइम के लिए ऑफर है, आपको अमेजिंग फीचर्स मिलने वाले हैं, आप स्पेशल रैंकर्स ग्रुप में ऐड हो जाओगे। और बेटा आपको ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज मिल रही है, लोग ना इसके लिए एक्स्ट्रा पे करते हैं, तुम्हें कुछ पे नहीं करना, फोर ट्रिपल नाइन के अंदर ही तुम्हें ये मिलेगा, ठीक है। यस, तुम अपने फेवरेट एजुकेटर्स से मेंटरशिप सेशंस ले सकते हो। ऑल्सो बच्चे तुम NEET यूजी टॉपर जो प्रीवियस ईयर टॉपर्स हैं आप उनसे गाइडेंस ले सकते हो। और I think वो तो बेस्ट तरीका होता है अपनी प्रिपरेशन को करने का, जो हमारे जो हम फील कर रहे हैं उसी से अंडरगो किया है किसी ने, तो वो आपको काफी अच्छा हेल्प कर सकता है। ऑल्सो बेटा बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनको you know offline doubt solve करवाने हैं या you know offline test देना है, तो बेटा आप अनअकैडमी प्रो के लिए भी जा सकते हैं। ये सारे फीचर्स हैं जो आप प्लस के अंदर आपको मिलते हैं, ये सारे फीचर्स हैं जो आपको आइकॉनिक के अंदर मिलते हैं, और ये सारे वो फीचर्स हैं जो आपको प्रो के अंदर मिलते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग अपने फीचर्स जो भी आपको पसंद है आप उसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं बेटा, ठीक है। यस, अगर आप ऑफलाइन ही ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली ऑफलाइन भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है बेटा। सो यस, Partial drop लेने में एक एक्स्ट्रा हार्डवर्क लगता है, एक एक्स्ट्रा मेहनत लगती है, बट देन अगेन अगर ड्रीम बहुत बड़ा है तो मेहनत भी उतनी ही ज्यादा करनी पड़ेगी। सो आई फील लाइक बेटा अगर तुमने डिसाइड कर लिया है कि Partial Drop लेना है और तैयारी करनी है तो you can give your 100%। You can go for a organised course. अगर आप ऑर्गेनाइज्ड कोर्स प्लान कर रहे हैं तो आप डेफिनेटली, uh, Unacademy Subscription के बारे में कंसिडर कर सकते हैं। और अगर आपकी सारी तैयारी है तो बेटा मॉक टेस्ट दो और अपनी तैयारी अमेजिंग करो, ठीक है। Yes, so this is something that I wanted to tell you. अगर कोई भी और क्वेश्चन है तो just let me know in the comments and I will definitely bring the answer to you. Till then my dear students, keep smiling, keep working hard and I am proud of you. All the very best.